नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी शुभचिंतक वीना शर्मा। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बात करूंगी विवाह शादी में देरी के एक ऐसे उपाय की जो कि आपका अपना उपाय होगा, किसी दूसरे का उपाय नहीं होगा, यानी कि सबका अपना अपना अलग अलग से उपाय होगा। ऐसा एक तरीका बताने वाली हूँ। सबसे पहले ये कहना चाहूँगी कि इस उपाय को बच्चे तो करेंगे ही, कर सकते हैं हाँ, लेकिन इसके साथ ही माता पिता भी इस उपाय को कर सकते हैं। विवाह में देरी हो रही है, रिश्ता आ नहीं रहा है, वो तो एक अलग बात रहेगी, लेकिन ये उपाय हमारा वो है फ़िलहाल जहाँ अगर जिन जिन लोगों के भी, जिन बच्चों के भी या जिन माता पिता के बच्चों की कहीं बात चल रही है विवाह की, अगर बात चल रही है कहीं और वो आपके पसंद का रिश्ता है, यानी कि बच्चों के भी पसंद का रिश्ता है और माता पिता के भी पसंद का रिश्ता है, आ, आपका मनचाहा रिश्ता है और बात वहाँ चल रही है, आपको लगता है कि बात पता नहीं बनेगी कि नहीं बनेगी, तो ऐसे में इस उपाय को ज़रूर करें जो मैं आज बताने वाली हूँ आपको। इस उपाय को आपको आ, किसी देवी देवता के आगे बैठकर उपाय नहीं करना, यानी कि कुल मिला के बस आपको आप, आपका विशेष कोई देवी देवता नहीं होगा, आपका खुद का इष्ट देव होगा जिसको आप मानते हैं, जिसको भी आप श्रद्धा और भावना से पूजते हैं, वो ही आपके होंगे भगवान, यानी कि इष्ट देव आपके। आपको विशेष तौर से गुरु भगवान का, शुक्रदेव का, गणपति बप्पा का या शंकर भगवान का, किसी का भी ऐसा उपाय नहीं बता रही हूँ जो उपाय विशेष कॉमन सबके लिए हो, नहीं, आपका अपना उपाय होगा, आपका अपना इष्ट देव होगा इसमें, वो बता रही हूँ आपको। आपको एक छोटा सा कैलकुलेशन करना है, छोटा सा एक आंकड़ा तय करना है, जो आंकड़ा आपका अपना होगा, किसी दूसरे का नहीं होगा। माता पिता भी इसको कर सकते हैं, माता पिता तो जानते ही हैं उस कैलकुलेशन को, और बच्चे भी अपना कैलकुलेशन कर सकते हैं। आपको सबसे पहले ये कहूँगी कि अगर आपको आ, सब बच्चों को सही और सटीक जानकारी है आपके अपने जन्मतिथि की, तो आपको एक कैलकुलेशन लगाना होगा। माता पिता को तो पता ही होता है कि बच्चे कौन सी तारीख में जन्म लिया है इन्होंने।
और बच्चों को भी पता होता है, लेकिन फिर कई बार पता है क्या होता है कि सही तिथि तारीख ना तो माता पिता को ध्यान में होती है कई बार, ना बच्चों को ध्यान में होती है। कई बार सन भी ध्यान में नहीं होता है कि ना माता पिता को ना बच्चों को। आ, कोई एक दो साल आगे पीछे की बात करते रहते हैं, तारीख भी कोई आगे पीछे की बात करते रहते हैं। और अगर देसी तिथियां हो तो फिर तो आगे पीछे हो ही जाता है समय। ऐसा नहीं होना चाहिए, आपको एक्यूरेट पता होना चाहिए कि आपकी जन्म की तिथि क्या है। आप क्या करिएगा, सबसे पहले आपके जन्म की तिथि को आपको, अगर आप लिखकर इसको करना चाहें तो बिल्कुल लिखकर कर लीजिए, अन्यथा आप सीधा सीधा कैलकुलेशन लगाना चाहें तो सीधा सीधा लगा लीजिए जैसे मैं बता रही हूँ वैसे। आपको क्या करना है कि आपको आपकी जन्मतिथि सबसे पहले आपको पता है कि जन्मतिथि आपकी, जैसे कि आपका मान लीजिए बारह सितंबर को हुआ है, बारह दिसंबर को हुआ है, अठारह जुलाई को हुआ है, वो अगर आपका सिंगल अंक है, यानी कि अगर आपका नंबर सिंगल है तब तो फिर आपको कोई कैलकुलेशन आगे नहीं करना। और अगर आपका सिंगल अंक ना हो तो उसे डबल को सिंगल कर लीजिएगा, बीच में प्लस करके। जैसे सत्रह तारीख हो तो एक प्लस सात यानी कि आठ हो जाएगा, वो आठ हो जाएगा। और उसके बाद से अगर सिंगल ही आपका आठ हो यानी कि आठ सितंबर हो तो फिर आपको आगे कैलकुलेशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपका वही नंबर रहेगा। उस नंबर को के आगे आपका आता है महीना, यानी कि आपका ग्यारहवां महीना है नवंबर का, या सातवां महीना है जुलाई का, या कोई सा भी महीना है आपका, वो आगे महीना रहेगा। वो महीने, उस महीने में भी अगर डबल अंक हो, नंबर हो, तो उसको सिंगल कर लीजिएगा। अगर सिंगल हो, जैसे सात जुलाई है तो वो सॉरी जुलाई है तो सातवां महीना रहेगा। और अगर मान लीजिए अक्टूबर है, नवंबर है, दिसंबर है, तो ये डबल होते हैं, इनको जोड़ के आप सिंगल कर लीजिएगा। ग्यारहवां महीना है जैसे नवंबर का, तो एक और एक दो हो गए। इस तरह से आगे आता है आपका सन। और सन में ऐसा है कि आपको जो शुरुआत वाले अंक है ना वो छोड़ देने हैं। जैसे अगर आपका उन्नीस सौ अठानवे में हुआ है, उन्नीस सौ छियानवे में हुआ है, उन्नीस सौ पचानवे में हुआ है जन्म, उन्नीस सौ बानवे में हुआ है, तो अगर 2001 में हुआ है, 2004 में हुआ है, तो आपको शुरू वाले दो अंक छोड़ देने हैं और पीछे वाले दो अंक आपको लेने हैं। पीछे वाले दो जो अंक हैं आपके, वो जैसे उन्नीस सौ पचानवे में हुआ है तो नौ और पाँच आपके अंक रहेंगे, उन्नीस नहीं रहेगा आगे वाला। और अगर 2004, 2003, 2001 कुछ ऐसा रहे तो फिर 2000 में से टू और ज़ीरो छोड़ देना है और आगे वाली ज़ीरो और उसके पीछे वाला एक सिंगल अंक रख लेना है। और अगर डबल अंक हो, डबल अंक में तो खैर आपके शादी लायक आप हो ही नहीं सकते, लेकिन सिंगल अंक आपको चाहिएगा पीछे वाला। अब ये आगे वाले दो अंक हटाते हुए पीछे आपकी जन्मतिथि का एक अंक, एक अंक आपका महीने का और एक अंक आपका आगे वाले जो दो अंक हों उनको जोड़ लीजिएगा। एक वो अंक आपका जैसे पचानवे हो, उन्नीस सौ पचानवे हो तो नौ और पाँच को जोड़ लीजिएगा, वो एक सिंगल अंक आ जाएगा। तो इस तरह से उन फिर वो जन्मतिथि वाला और महीने वाला और सन वाला तीनों अंक को जोड़ने के बाद आपका एक अंक बन जाएगा। अब उस एक अंक को आपको जब विवाह की बात चल रही हो कहीं भी, उस अंक को या तो लिख के कहीं सामने टांग लीजिए और आपको याद रहता है तो बस फिर उस अंक को मन ही मन आपके अंदर की आत्मा के आंखों से उसको देखना शुरू कर दीजिए। यानी कि मैं जैसे अब कहूँ कि मैं आठ के आकार को सामने अपने देख रही हूँ, नौ के आकार को अपने अंतर्मन में जानती हूँ कि कैसा होता है, चार का अंक कैसा होता है, उसकी शक्ल, उसका आकार कैसा होता है, वो चीज़ मेरे जहन में है, वो चीज़ उसको मैं लगातार याद किए जा रही हूँ। उस तरह से आपको उसको लगातार याद करना है और जब जब याद करना है तब तब अपने इष्ट देव से कहना है कि मेरी मनोकामना तुरंत पूर्ण करें और शीघ्र विवाह के योग बने। ये माता पिता भी कर सकते हैं बच्चों की जन्मतिथि के साथ और बच्चे खुद भी कर सकते हैं। वो आप जहाँ चाहते हैं, जहाँ आपकी बात चल रही है, जिसके बारे में आप इमेजिन करते हुए इष्ट देव से कहेंगे, अपने अंक को याद करते हुए, आपका वहीं विवाह होगा, वहीं आपका रिश्ता होगा, वहीं सगाई होगी, वही लोग आपसे जुड़ेंगे क्योंकि आपका अंक खींचेगा उन लोगों को अपनी तरफ। आपका अंक जिसे आप याद करेंगे जन्मतिथि का, वो आपके पास लाएगा उन लोगों को और वही आकर्षण बनेगा उन लोगों के लिए जो आप मन ही मन याद करते हुए करेंगे। ये उपाय आप ज़रूर करके देखें, तरीका आप देखेंगे कि आपको फ़ौरन रिजल्ट मिल रहे हैं इसके सिर्फ दस ग्यारह दिन के अंदर अंदर। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें।